Hello friends, welcome to our channel. मैं MG Manish Guru, GS teacher from Patna Bihar. चलिए आज हम लोग कौन सा सेट करने वाले हैं आप लोग देख लीजिए। आज हम लोग जो है आठवां सेट करने वाले हैं। आठवां सेट 1400 प्लस क्वेश्चन का हम लोग आठवां सेट करने वाले हैं। सेट 8 है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देख लीजिए आप लोग 25 क्वेश्चन आपके लिए रहता है, 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स का रहता है और इसका पीडीएफ भी साथ में अवेलेबल है। इस नंबर पे आप जो है व्हाट्सअप करके आप पीडीएफ ले सकते हैं। उसके बाद देख लीजिए ये हम किसका करवा रहे हैं, तो ये हमारा ही बुक है, 1400 प्लस क्वेश्चन है, सामान्य विज्ञान का, ग्रुप डी के लिए स्पेशल है, NTPC के लिए भी ये जो है 50 सेट इसमें आपका है, 50 सेट है। साथ में आपका काफी सारा फिजिक्स का न्यूमेरिकल स्पेशल क्वेश्चन है, 100 क्वेश्चन न्यूमेरिकल है। उसके बाद 55 क्वेश्चन आपका क्या है, केमिस्ट्री है। उसके बाद आपके लिए फॉर्मूला भी है, काफी कुछ है यहाँ पे। उसके बाद देख लीजिए ये तो आपको मिल जाएगा और इसका बुक का ही आपको कंप्लीट पीडीएफ, जैसे बहुत लोग बहुत दूर से हैं, इसके लिए आप लोग इस नंबर पे जो है आप ये कर लीजिएगा 8622904250 और जो है 8434897582, यहाँ से आपको मिल जाएगा, व्हाट्सअप कर लीजिएगा। दूसरा देख लीजिए कि आपको पता है कि हम एक एडुकेटर है, Unacademy पे भी हम जो है आप लोग के लिए पढ़ाते हैं और वहाँ पे आपको क्या सर्च करना है, मनीष कुमार रॉय के नाम से सर्च करना है। ऑल गोल में आपको SSC exam non technical select कीजिएगा, एसएससी एग्जाम नॉन टेक्निकल, तभी जो है आप हमें फॉलो कर पाइएगा। हम आपका अभी सबसे पहले वहां कंप्लीट कराएंगे साइंस, आफ्टर that उसके बाद हम लोग चलेंगे जीके एंड जीएस में, ठीक है। चलिए वहां पे देखिए आप कोई भी कोर्स लेते हैं या फिर किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए आपको क्या करना है, तो कोड लगा देना है आपको, मनीष गुरु 10 लगा दीजिएगा तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। या फिर आपको क्या है, टेस्ट सीरीज भी आप फ्री में दे सकते हैं, वहां पे भी आप वहां पे कोड लगा दीजिए। अब जल्दी से आ जाइए, 8वां नंबर सेट के लिए तैयार हो जाइए एकदम जल्दी से। हम आपसे क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद हम लोग एकदम रफ्तार से फटाफट करके जो है पूरा समाप्त करेंगे। और जो लोग परेशान हैं, ये कह रहे हैं सर अभी आपका 8 सेट चल रहा है और हम लोग को कितना करवाना है, इसमें हम लोग को 50 सेट करवाना है। बिल्कुल भैया आप लोग मत घबराइए, हम आपका 50 सेट करवा देंगे। अगर आपका एग्जाम बहुत नज़दीक आता है, बहुत नज़दीक अगर आ जाता है, एक दिन में आपका 5 सेट करके कंप्लीट करवा देंगे, 5 सेट करके एक दिन में आपका कंप्लीट करवा देंगे। बिल्कुल आप मत घबराइए, हम हैं जब तक आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं लेना है। चलिए, और पढ़ाई तो मेहनत लगातार से करते रहिए पूरा एकदम। गुरुत्वाकर्षण के संबंध संदर्भ में जी को क्या कहा जाता है, एकदम फास्ट तरीके से जो है अपना आंसर को क्या आप लोग देते जाइएगा कि क्या कहा जाता है, जल्दी से बता दीजिए। गुरुत्वाकर्षण के संदर्भ में जी को क्या कहा जाता है, आपका जी क्या है, गुरुत्वीय स्थिरांक, गुरुत्वीय आकर्षण, गुरुत्वीय गुरुत्वीय बल, गुरुत्व के कारण होने वाला त्वरण। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, आपका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए। क्या है आपका, गुरुत्वीय स्थिरांक है। गुरुत्वीय स्थिरांक, इसी को तो हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का आप लोग नाम सुने हैं, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। क्या कहते हैं? ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जो है इसी को कहते हैं गुरुत्वीय स्थिरांक को ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, जो कि हम लोग कैपिटल जी से जो है डिनोट करते हैं इसको। किससे? तो कैपिटल जी से। मान लीजिए, समझ लीजिए अगर आप लोग कि आपके पास दो द्रव्यमान है, क्या है आपका, एक एम वन है और एक आपका एम टू है। कैसे आया पूरा हम आपको थोड़ा सा समझा दे रहे हैं। दो द्रव्यमान है आपका और यहाँ से इन दोनों का बीच का दूरी आपका कितना है, आर है। इन दोनों का बीच का दूरी कितना है आपका, आर है। तो यहाँ से यहाँ तक लगने वाला जो आपका एफ गुरुत्वाकर्षण बल, जो ग्रेविटेशनल फोर्स क्या आता है, F equal to G M one M two और बटे में क्या आ जाएगा आपका आर स्क्वायर आ जाएगा। और यही जो आपका आया है जी आया है, यही आपका क्या है तो गुरुत्वीय स्थिरांक है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है। इस जी का वैल्यू होता है, ये कांस्टेंट वैल्यू है, आप लोग दिमाग में छाप लीजिए और इसको आप लोग याद भी कर लीजिए। सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुने दस के पावर माइनस ग्यारह जो होता है, सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुने दस के पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर केजी के पावर माइनस टू। आपका ये जो दिया हुआ है न्यूटन मीटर स्क्वायर केजी के पावर माइनस टू, ये भी आपका एग्जाम में पूछा जाता है कि जी का जो है यूनिट क्या है। और दूसरा आपसे पूछा जाएगा कि जी जो का जो है वैल्यू कितना है, तो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन गुने दस के पावर माइनस ग्यारह। अब आपसे दूसरा एक और जो है जी का अगर आपसे पूछ दिया जाए, ये भी जितना क्वेश्चन बन रहा है, देखिए हर एक क्वेश्चन में मतलब क्या है, ऐसा आपको बहुत क्वेश्चन मिलेगा जहां पे आपको हर एक जगह एक्सप्लेनेशन नहीं, वहां पे सिंपल आप आंसर पढ़िए आगे बढ़िए। लेकिन इस क्वेश्चन से काफी क्वेश्चन बनते हैं तो इसको हम लोग पूरा डिस्कस कर लेते हैं। जी का खोज किसने किया, एक और आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जी का खोज किसने किया, कमेंट करते जाइए आप लोग। तो कैवेंडिश ने किया। किसने किया? कैवेंडिश ने किया आपका जी का खोज। एक और ले लीजिए, जब यहीं से जी का ही बात हुआ है तो जी का वीमा क्या होता है, देखिए हम इसका जी का वीमा यहाँ पे लिख देते हैं न्यूटन मीटर स्क्वायर, तो इसका आपका क्या गया यूनिट आ गया इसका। इसका सिंपली आप लोग दिमाग में छाप लीजिए, एम के power minus one L cube T to the power minus two, M के power minus one L cube T to the power minus two. ये सब जो है आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। आपका जी का ये फॉर्मूला काफी इंपॉर्टेंट है, वैल्यू इंपॉर्टेंट है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन वाला। उसके बाद आपका वीमा काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जी का जो है किसने खोज किया, हेनरी कैवेंडिश। यहां से जो है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये सब बन रहा है। ठीक है, आगे बढ़े हम लोग, चलिए चलिए अगले क्वेश्चन पे, चलिए एकदम आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए एकदम छापते जाइएगा, दिमाग में भी कॉपी में भी। अगला क्वेश्चन पे आ जाइए, क्या दिया है देख लीजिए, क्वेश्चन को पढ़िए। और एक बात है, क्वेश्चन को पढ़ के आपको घबराना नहीं, ऐसा नहीं कि न्यूमेरिकल आ गया। हम आपको हमेशा बता रहे हैं ग्रुप डी अब आपको काफी मेहनत करना पड़ेगा, वैसा वो लेवल नहीं रह गया कि आप सोचिए कि अब हम कम पढ़ के सिलेक्शन ले लेंगे। देख रहे हैं NTPC का क्या सिचुएशन है, कितना कितना कटअप जा रहा है, कितने बार आप बोर्ड से लड़िएगा। हर एक चीज के लिए आपको बोर्ड से लड़ना पड़ेगा, इसके लिए लड़ना पड़ेगा, एडमिट कार्ड, ये सबसे बढ़िया अपने पढ़ाई को जितना हो सके बेहतर कीजिए। पूरे 25 में आप टारगेट रख लीजिए कि 25 मार्क्स में आपको कम से कम 22, 23, 24, 25 आपको कम से कम लाना है।
पूरा एकदम। और कैसे आपको लाना ही पड़ेगा, सिंपल है, आपको 10 क्वेश्चन आसान मिलेगा, 10 क्वेश्चन मॉडरेट मिलेगा और 5 क्वेश्चन जो आपको हाई लेवल मिलेगा, इसमें भी आपको एक दो क्वेश्चन करना पड़ेगा। देखिए इसको हम लोग कितना सिंपल तरीका से सॉल्व कर देंगे। क्या दिया, एक आदमी 50 केजी द्रव्यमान के एक बक्से को 80 न्यूटन के बल से धकेलता है, तो उस बल के कारण बक्से का त्वरण क्या होगा? उस बल के कारण बक्से का त्वरण क्या होगा? बहुत सिंपल दिया हुआ है, F equal to M A होता है, सभी को पता है। आप लोग देखिए हम कैसे इसको सॉल्व कर रहे हैं। और ए इक्वल टू क्या हो जाता है, तो A equal to F by M तो हो जाएगा, सिंपल है। F आपका कितना दिया हुआ है, 80 न्यूटन दिया है, 80 न्यूटन दिया है, और M आपका कितना है, तो 50 है, 80 दिया है और 50 है। जल्दी से सॉल्व कर दीजिए, कितना आ जाएगा, जल्दी से इसको सॉल्व कर दीजिए, कितना आ जाएगा। इसको जैसे आप लोग सॉल्व कीजिएगा तो एक जीरो से तो एक जीरो कट गया, उसके बाद फाइव वन जा, उसके बाद पाँच छः के वन पॉइंट सिक्स मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ये आपका त्वरण आ गया। लेकिन इसको आप, अच्छा ये आपका तो त्वरण आ गया, हम आपको थोड़ा सा बता रहे हैं, इससे आप निकालिएगा फिर भी देखिए अब आपको निकालना क्या है, यदि द्रव्यमान को आधा कर दिया जाए, अगर आपका द्रव्यमान अभी कितना है, आ आपका m है पकड़ लीजिए पचास के जी है, इसको आपको क्या करना पड़ा है, m डैश ले लिए, आधा कर दिए, पचास बाई दो कर दिए, कितना आ गया पच्चीस के जी, आधा कर दिए तो त्वरण क्या होगा, बस सेम आपका त्वरण के लिए दोबारा आप वही फॉर्मूला बैठा दीजिए, क्या होगा, A equal to F by M. F आपका कितना दिया हुआ है, F आपका है पचास, सॉरी F आपका कितना है, सॉरी F आपका अस्सी है, तो अस्सी और बटे में M कितना आ गया, अब आपको M लेना है पच्चीस, आधा कर देना है पच्चीस, कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करिए और एकदम आंसर देते जाइए, कुछ नहीं, जब इसका 1.6 आया है इसका डबल हो जाएगा, कितना आ जाएगा इसका, इसको सॉल्व करिएगा अस्सी बाई पच्चीस आपका कितना हो जाएगा 3.2 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। आपका आंसर क्या आ गया, 3.2 मीटर प्रति second square, option number C आपका सही उत्तर है, 3.2 मीटर प्रति सेकंड का। ये देख, देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन में बोल दिया था कारण बक्से का त्वरण क्या होता है, पहला का, ठीक है, और आपको पूछा है दूसरा का, तो कोई जरूरी नहीं है कि आप पहला वाला इस पोर्शन को आप सॉल्व कीजिए, कोई जरूरी नहीं था, ठीक है, आप डायरेक्ट यहाँ से भी कर सकते थे, लेकिन हम आपका पूरा सॉल्व करवा दिए। आपका जो भी हो सके इसमें एक और ऑप्शन बढ़ा दिया जाए, सी के आगे आपका लगा दे कि आपका पहला त्वरण आपका कितना आया, तो पहला त्वरण आपका आ गया 1.6 और दूसरा त्वरण आपका आ गया 3.2, तो फिर तो आपको दोनों सॉल्व करना पड़ेगा, वरना आप डायरेक्टली आप उससे केवल सेकंड वाला से ही उसको सॉल्व कर सकते हैं। आगे चलिए इस क्वेश्चन को देखिए, 5 ग्राम कैल्शियम में मोलों की संख्या ज्ञात करें। 5 ग्राम कैल्शियम में आपको क्या करना है, मोलों का संख्या निकालना है। 3 नंबर का क्वेश्चन है, इसको हम लोग बहुत बार डिस्कस भी किए हैं। ये आपका मोल का संख्या निकालने के लिए, ये देखिए आपको मोल से केमिस्ट्री का जरूर मिलेगा क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, और मोल को देखकर जो सभी कोई भाग जाते हैं, भागना नहीं है। जो आपका ग्राम में दिया हुआ रहेगा, जो आपका ग्राम में दिया हुआ रहेगा, दिया गया द्रव्यमान जो आपका जो ये ग्राम में दिया रहेगा, हम सिंपली आपको सिंपल भाषा में समझा दे रहे हैं कि ग्राम में दिया रहेगा आपको ऊपर रख देना है, और नीचे जो आपका क्या आएगा, ग्राम परमाणु द्रव्यमान, जो आपका एटॉमिक मास आएगा, परमाणु द्रव्यमान आपका आएगा। परमाणु द्रव्यमान आपका जो आ गया उसको आपको नीचे रख देना, ऊपर में बस ग्राम वाला दे देना है। तो कितना आपका दिया हुआ 5 ग्राम, तो 5 तो रख दिए। और कैल्शियम का आपको बताना है ना, तो कैल्शियम का कितना होता है, पोटेशियम कैल्शियम 20 हो गया एटॉमिक नंबर, तो कितना आ गया इसका, सिंपल है इसका, जब 20 आ गया तो 40 आपका आ जाएगा, 40 आपका डबल हो जाएगा ना द्रव्यमान में 40, तो पाँच बाई चालीस। जल्दी से कमेंट कर दीजिए, पाँच बाई चालीस आपका कितना आ जाएगा, तो एक बटे में आठ, एक बटे में आठ, zero point one two five mole. एकदम क्लियर होगा, एकदम इसको छापते जाइए, दिमाग में भी छापते जाइए, मोल से आपका बहुत क्वेश्चन मिलेगा। ऑप्शन नंबर इसका सही कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर है। एकदम आगे बढ़िए, आप लोग पूरा इसको रिवीजन करते जाइएगा, पचासों सेट बहुत बढ़िया तरीका से इसमें दिया गया है पूरा, ठीक है, उसको करते जाइए। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग चले। कौन सी कोशिकाएं पौधे के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधे को बढ़ाने में मदद करती है? पौधे को जन्म देती है और बढ़ाने में आपका क्या मदद करती है? अस्थाई तो गलत है, त्वचीय भी गलत है, मेरिस्टेमेटिक और या फिर प्रौढ़। आपका बिल्कुल जो है आंसर सही उत्तर है मेरिस्टेमेटिक जो है आपका सही उत्तर है। मेरिस्टेमेटिक जो है आपका कोशिकाएं पौधे के विभिन्न अंगों को जो आपका है जन्म देती है और पौधे को बढ़ाने में मदद करती है। पकड़ लीजिए आपका क्या है मेरिस्टेमेटिक जो कोशिका के द्वारा इसका जो एक एक अंग है इसको आपको बढ़ाने में आपका क्या करता है, मदद करता है। और उसको पौधे को मतलब कि पकड़ लीजिए कि देखते हैं हम लोग नया नया हर एक चीज निकलता है आपका, तो किसके कारण जन्म देता है एक एक अंग को आपका, तो मेरिस्टेमेटिक, और पौधे को भी है धीरे धीरे ग्रो करने में बढ़ाने में आपका मदद करता है मेरिस्टेमेटिक। अगले क्वेश्चन पे चलिए, इसका आंसर जल्दी से बता दीजिए क्या आएगा। 50 ग्राम हीलियम के मोल की संख्या ज्ञात करें, 5 नंबर का। देखिए आपका जितना मोल आएगा, जितना बार प्रैक्टिस कीजिएगा उतना बार आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। जल्दी से बताइए, बहुत बढ़िया। हीलियम का आपका दिया हुआ है, हीलियम का तो सबसे पहले द्रव्यमान निकाल लीजिए। हाइड्रोजन हीलियम आपका 2 होता है एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर 2 होता है, मतलब 4 हो गया इसका एटॉमिक मास, 4 हो गया इसका एटॉमिक मास। और मोल निकालने के लिए हम आपको पहले ही बता दिए थे कि ग्राम वाला आपको ऊपर रखना है, दिमाग में आप लोग छाप लीजिए, ग्राम वाला आपको हमेशा ऊपर रखना है। तो कितना है जो आपका दिया हुआ ग्राम रहेगा 52 ग्राम, और नीचे में आपका कितना आ गया जो आपका दिया हुआ रहेगा आपका 52 ग्राम हमेशा उसको ऊपर रखना है। और नीचे में आपका एटॉमिक मास जो आप निकालिएगा, जैसे हीलियम का बताना है तो हीलियम का कितना आता है, 4 आता है। तो बावन बाई चार, बावन बाई चार आपका कितना आ जाएगा, बहुत सिंपल है, 13 मोल। देख लीजिए है बहुत सिंपल, बस प्रैक्टिस कीजिए और अपना नंबर को इंक्रीज कीजिए। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन पे चलिए। अच्छा, आप लोग से एक रिक्वेस्ट होगा कि आप लोग अगर जो लोग को भी बिन लोग, मतलब ये जो हमारा कंटेंट है सही लग रहा है, देखिए एक दूसरे का हेल्प कीजिए और भी फ्रेंड को सजेस्ट कीजिए, अपना सपोर्ट दिखाइए। आप जितना सपोर्ट दिखाइएगा हम आपके लिए करंट अफेयर्स का भी पूरा अच्छे तरीका से जो है हर एक टॉपिक से आपका करंट अफेयर्स भी हम आप लोग के लिए एकदम तैयार कर रहे हैं बेस्ट तरीका से। करंट अफेयर्स भी आप लोग के लिए बेस्ट तरीका से तैयार कर रहे हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए, इसका आंसर दे दीजिए जल्दी से कि क्या होगा।
पृथ्वी के केंद्र में गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का त्वरण का मूल्य क्या होता है? पृथ्वी के केंद्र में गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मूल्य जो है क्या होता है? जल्दी से छह नंबर का बता दीजिए क्या होगा। पृथ्वी के केंद्र में आपका गुरुत्वाकर्षण के कारण जो आपका त्वरण का मान हो जाता है क्या होता है आपका, एकदम दिमाग में छाप लीजिए, शून्य होता है, जीरो हो जाता है। क्या हो जाता है? शून्य हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर है। क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे। एनटीपी पर ऑक्सीजन आपका 18.066 गुने दस के पावर तेईस परमाणुओं को एक बंद बर्तन में रखा गया तो उसके ग्राम परमाणुओं की संख्या निकाली। ग्राम परमाणुओं को आपका क्या निकालना है? तो संख्या निकालना है। तो ऑक्सीजन के परमाणु का संख्या आपका कितना दे दिया है? तो अठारह गुने सिक्स सिक्स आपका दे दिया है। ठीक है, हमको निकालना क्या है? ऑक्सीजन के ग्राम परमाणु। ऑक्सीजन के ग्राम परमाणु देख लीजिए, ऑक्सीजन के ग्राम, उसके ग्राम परमाणुओं का संख्या निकालना है बराबर। एकदम दिमाग में आपको लोग इसको छाप लीजिएगा। आपको क्या गया है? दिए गए परमाणुओं का संख्या जो आपका ये जो दिया हुआ है, दिया गया परमाणु, जैसे हम आपको बोल रहे हैं आपको इससे बिल्कुल भी हाई लेवल नहीं आएगा क्वेश्चन। दिए गए परमाणुओं का संख्या को बस एवागेड्रो नंबर से आपका एवागेड्रो एवागेड्रो नंबर से बस उसको डिवाइड कर दीजिए, बस डिवाइड कर दीजिए, सॉल्व कीजिए। अठारह पॉइंट जीरो सिक्स सिक्स गुने दस के पावर तेईस और बटे में एवागेड्रो नंबर कितना होता है सभी को पता है, सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री गुने दस के पावर तेईस। इसको सॉल्व करिए और जल्दी से देखिए कि कितना आ रहा है। दस के पावर तेईस तो तेईस कट गया आपका, सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री। आप सिंपली तरीका से जब इसको आप सॉल्व कीजिए कितना आ रहा है, सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री कितना आ रहा है, देखिए कितना बार में आ जाएगा, छतरी तीन बार में तो सिंपली आ जा रहा है। अप्रॉक्स देख लीजिए आप जीरो टू थ्री या जीरो टू टू ही ले लीजिए, कितना आ गया अप्रॉक्स आपका कट के कितना आ गया, तीन आ गया। आपका आंसर कितना आ गया, तीन आ गया। तो उसके ग्राम परमाणु की संख्या कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर सी। क्या करना है, जो आपका दिया हुआ है उसको ऊपर रख देना, नीचे में एवागेड्रो नंबर से आपको बस डिवाइड कर देना है और इसमें कुछ भी नहीं करना है। एकदम क्लियर है। इस सबको आप दिमाग में भी छापिए, कॉपी में भी छापिए, इतना प्रैक्टिस कर लीजिए कि एग्जाम में नहीं छूटे। मेरा टारगेट है बाईस नंबर, पच्चीस नंबर, कोई कोई स्टूडेंट चौबीस नंबर आपको साइंस में लाना ही पड़ेगा, लाना ही पड़ेगा। बहुत अब जो है कंपटीशन को अब देखिए, कोशिका सिद्धांत का प्रस्ताव देने वाले वैज्ञानिक का नाम बताइए। कोशिका सिद्धांत का क्या है, प्रस्ताव देने वाले वैज्ञानिक का नाम आपका क्या है, जल्दी से बता दीजिए। इस क्वेश्चन को हम लोग पहले भी कर चुके हैं। आपका क्या होगा, सबसे पहले आप लोग कमेंट कीजिएगा, उसके बाद हमारा आंसर देखिएगा। तो कोशिका सिद्धांत का प्रस्ताव देने वाले वैज्ञानिक का नाम है आपका स्वाइडेन और स्वाइन है। स्वाइडेन और स्वाइन आपका जो है सही उत्तर है। अरे कोशिका सिद्धांत, कोशिका सिद्धांत मतलब आपका क्या हो गया, जो लोग इंग्लिश वाले परेशान होते हैं तो किसको है कोशिका सिद्धांत आपका सेल थ्योरी, सेल थ्योरी जो है यही तो है, सेल थ्योरी का बात किया गया है, सेल थ्योरी का। तो स्वाइडेन और स्वाइन जो है, स्वाइडेन और सिद्ध जो स्वाइन है, ठीक है, यही है। कब की है कि कब इनका दौरान था आपका अठारह सौ अड़तीस, अठारह सौ अड़तीस से लेके उनचालीस के दौरान में स्वाइडेन और, और स्वान द्वारा किया गया था, ठीक है, प्रतिपादन इसका किया गया था कोशिका सिद्धांत का अठारह सौ अड़तीस से लेके उनचालीस में स्वाइडेन और स्वाइन द्वारा इसका प्रतिपादन किया गया था। अगले क्वेश्चन पे चलिए, चलिए इसका बताइए, मैग्नीशियम को 10 के पावर 20 परमाणुओं में कितने मोल होंगे? मैग्नीशियम के 10 के पावर 20 परमाणुओं में कितने मोल होंगे? हम आपको पहले ही बता दिए थे क्या करना है। सिंपली आपका कितना दिया है 10 के पावर 20, 10 के पावर, यहाँ तो देख लीजिए, यहाँ पे आपका क्या मैग्नीशियम का दे ही दिया है आपका कितना मोल होगा, तो आपका क्या निकालना है 10 के पावर तो 20 दे दिया, और आपको लास्ट में क्या करना है एवागेड्रो नंबर से आपको डिवाइड दे देना है, एवागेड्रो नंबर से आपको डिवाइड दे देना है, बस दे दीजिए 10 के पावर 23 बटे में six point zero two three गुने 10 के पावर कितना हो गया तो आपका 23 हो गया, six point zero two three गुने 10 के पावर आपका कितना आ गया तो 23 आ जाएगा, ठीक है। और इसमें सिंपली कुछ भी नहीं करना है, 10 के पावर 23 आपका सिंपली आ गया, इसको बस आप डिवाइड दे दीजिए, डिवाइड दीजिए और जल्दी से देखिए कि इसका आंसर कितना आ रहा है, 10 के पावर 23, इसको डिवाइड दे दीजिए और जल्दी से आप लोग देखिए कि इसका आंसर जो है कितना आ रहा है। सॉल्व कीजिए, 10 के पावर, अच्छा ऊपर में 10 के पावर 20 न है, यहाँ पे 10 के पावर 20 है ना, ये क्वेश्चन में दिया हुआ, 10 के पावर 20 और 10 के पावर 23 कितना आ गया, जब सॉल्व कीजिएगा तो 10 के पावर तो आपका सिंपली यहाँ पे आ गया माइनस तीन, ठीक है, ऊपर जाएगा, और यहाँ पे आपका कितना आ गया सॉल्व कीजिए, एक by six point zero two three मतलब one point zero point one six six, zero point one six six, one point six six का लीजिएगा तो गुने दस के पावर माइनस चार मोल आ जाएगा, दस के पावर माइनस चार। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर आपका ए जो है सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर आपका ए जो है सही उत्तर है, ये एकदम आपका क्लियर हो जाना चाहिए। कुछ नहीं करना है, 10 के पावर 20 को एवागेड्रो नंबर से आपको, एवागेड्रो नंबर से आपको बस डिवाइड दे देना है। ये सबको कंसेप्ट को जितना प्रैक्टिस कीजिएगा उतना आपका होगा। कहाँ से आया क्या आया आपके सामने पूरा क्लियर है। जो जीव प्रकाश का उपयोग का भोजन तैयार करते हैं उन्हें डैश के रूप में जाना जाता है। क्या जो जीव प्रकाश का उपयोग का भोजन तैयार करते हैं उसे क्या है, किस रूप में जाना जाता है? 10 नंबर का बता दीजिए। जो जीव प्रकाश का उपयोग का भोजन तैयार करते हैं उन्हें किस रूप में जाना जाता है? तो बहुत बढ़िया और बहुत सिंपल आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, उसे स्वपोषी के रूप में जाना जाता है। स्वपोषी के जो रूप में है जाना जाता है। क्या हो गया आपका? ऑटोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स यही तो है स्वपोषी आपका क्या है? ऑटोट्रॉप्स।
ऑटोट्रॉप्स आपका क्या है, स्वपोषी है। जो जीव प्रकाश का उपयोग कर भोजन तैयार करते हैं, जैसे देखिएगा प्रकाश का उपयोग करके भोजन तैयार करते हैं, वह किसके अंतर्गत आते हैं, तो स्वपोषी के अंतर्गत आते हैं, ऑटोट्रॉपी के। इसका आपको बहुत बढ़िया आपको एग्जाम्पल मिल जाएगा। स्वपोषी का आपका क्या है, तो हरे पौधे आपका क्या है, हरे पौधे आपका जो है ग्रीन प्लांट्स, ग्रीन प्लांट्स जो है आपका स्वपोषी के अंदर आते हैं। G R double E N green plant जो है वह स्वपोषी के अंदर आते हैं। ठीक है, क्यों आते हैं, क्योंकि वो सब क्या प्रकाश का उपयोग कर भोजन जो है अपना तैयार खुद ही करते हैं। आगे बढ़िए, अगले क्वेश्चन पे चलिए। इसका बताइए, वर्ल्ड वाइड वेब का डैश द्वारा आविष्कार किया गया था। वर्ल्ड वाइड वेब का किसके द्वारा जो है आविष्कार किया गया था? ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है आपका, कंप्यूटर का है। टिम बर्नर्स ली के द्वारा जो है वर्ल्ड वाइड वेब, जैसे कि क्या है आपका डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, हम लोग देखते हैं ना सर्च इंजन में क्या करते हैं, डब्ल्यू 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 डॉट, उसके बाद क्या है कॉम, या फिर जो भी आपको सर्च मारना है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जैसे गूगल में आप सर्च मारते हैं तो आपका क्या है, वही आपका है वर्ल्ड वाइड वेब। इसका कौन आविष्कारक है, तो टिम बर्नर्स ली जो है, टिम बर्नर्स ली है। अगले क्वेश्चन पे चलिए और बता दीजिए जल्दी से, किसी शरीर के भार W को इस सूत्र द्वारा बनाया बताया जाता है। W इक्वल टू क्या होता है, भार बराबर m गुने g। सभी को पता है m क्या है, तो m आपका है द्रव्यमान है, और g क्या है आपका, तो गुरुत्वीय त्वरण है। G क्या है आपका, तो गुरुत्वीय त्वरण है आपका, G आपका है गुरुत्वीय त्वरण आपका है। तो W इक्वल टू क्या हो गया, m गुने g। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर है। W इक्वल टू हो गया आपका m गुने g। ठीक है, क्लियर है। बारह नंबर में और कुछ भी नहीं था। W इक्वल टू हो गया आपका m गुने g, और यहाँ से आपका न्यूमेरिकल भी आता है। अच्छा, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि भार का न्यूटन क्या होगा, S I sorry sorry S I unit क्या होगा, हम आपको तो आंसर बता दिए, तो क्या हो जाएगा आपका न्यूटन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, न्यूटन हो जाएगा। और बल का भी आपका सेम ही होता है, है बहुत सिंपल, लेकिन भार का एसआई यूनिट पूछ दिया जाता है तो बहुत लोग उसका केजी मार देते हैं, जो कि कभी भी नहीं होगा। आइए इस क्वेश्चन का जल्दी से बता दें, निम्नलिखित में से कौन सा अंग जो है लाइपेज एंजाइम उत्पन्न करता है? कौन सा अंग जो है आपका लाइपेज एंजाइम जो है उत्पन्न करता है? तेरह नंबर का बताइए जल्दी से कि आंसर क्या आ जाएगा। लाइपेज एंजाइम के बारे में आपको बताना है, तो इसका आपका आंसर क्या आ गया, इसका आंसर आ गया अग्नाशय। ऑप्शन नंबर आपका ए जो है अग्नाशय आपका बिल्कुल सही उत्तर है। क्या है आपका लाइपेज एंजाइम जो है एक अग्नाशिक एंजाइम, पेनक्रियाटिक एंजाइम जिसको कहते हैं, किसको, पेनक्रियाटिक एंजाइम जो है आपका अग्नाशय जो है इसका सही उत्तर होगा। अग्नाशय अंग लाइपेज एंजाइम उत्पन्न करता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर है अग्नाशय। जो क्या करता है कि वसाओं को वसा अम्लों और ग्लिसरॉल अथवा अन्य अल्कोहल में बदलने की क्रिया को उत्प्रेरित करता है। ये आपका क्या करता है कि वसाओं को वसा, जो आपका वसा है, आपका फैट्स है, अम्लो है, एसिड है, और आपका ग्लिसरॉल अथवा अल्कोहल में बदलने की क्या करता है, उत्प्रेरित करता है आपका। ठीक है, अग्नाशय। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलिए।
अगले क्वेश्चन पे चलिए, बता दीजिए 50 ग्राम एल्यूमिनियम में कितने ग्राम परमाणु होंगे? 50 ग्राम एल्यूमिनियम में कितने ग्राम आपका परमाणु होंगे, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या आएगा। हम आपको एल्यूमिनियम का बात किया गया है, एल्यूमिनियम का आपका दे भी दिया है एटॉमिक मास, कुछ नहीं करना है। 50 ग्राम हम आपको बोले थे, 50 बाई छब्बीस गुने नाइन एट, बस इसको आप लोग सॉल्व कर दीजिए। 50 बाई छब्बीस गुने नाइन एट, 50 तो आपका यहाँ आ गया, 100 हो गया ऊपर और छब्बीस नाइन एट, बस इसको आप सॉल्व कीजिए, सॉल्व कीजिए जल्दी से, आपका क्या आंसर आएगा सॉल्व कीजिए। इसको आप जब सॉल्व कर लीजिएगा, आराम से सॉल्व कीजिएगा बैठ के, तो आपका क्या आ जाएगा। एग्जाम में सॉल्व करना है, बस कैलकुलेशन है आपका 1.85, और ये आपको 1.85 आपका आ गया, ठीक है, 1.85 आपका आंसर आएगा। देखिए अल्युमिनियम का ऐसे अगर आप पकड़ लीजिएगा तो 13 होता है एटॉमिक नंबर, 13 होता है एटॉमिक नंबर, लेकिन उसका द्रव्यमान कितना हो जाएगा, 26 हो जाएगा। लेकिन यहाँ 26.98 लेना है, अपने से नहीं ले लेना है कि 26, आंसर गलत आ जाएगा, सब आपका पॉइंट में दिया हुआ है यहाँ पे, इसलिए आपका वैल्यू भी दे दिया है 26.98 होता है। अगला क्वेश्चन पे आ जाइए, इसका आंसर बता दीजिए। आपका यहाँ से इस तरह का से एक रासायनिक सूत्र भी आपका पूछा जाएगा एग्जाम में, आपका रासायनिक सूत्र भी आपका पूछा जाएगा। अमोनियम ऑक्सीलेट का रासायनिक सूत्र क्या है? अमोनियम जैसे देख लिए तो NH4 तो आपका आ ही गया, NH4 प्लस आपका अमोनियम हो जाता है, तो NH4 तो आपका आ ही गया, ठीक है। और उसके बाद आपको बताना है ऑक्सीलेट के, उसके बस थोड़ा सा आप जोड़ दीजिए ऑक्सीलेट, तो क्या हो जाएगा, NH4 तो आपका आ गया और C2O4 क्या आ गया, C2O4, option number C जो है सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर सी आपका जो है सही उत्तर है। इसको आप लोग दिमाग में छाप लीजिए, NH4 उसके बाद होल ट्वाइस टू, उसके बाद C2O4, अमोनियम ऑक्सीलेट आपका एक जो है केमिकल फार्मूला काफी इंपॉर्टेंट है। एक mg सिल्वर में मोलों की संख्या ज्ञात कीजिए, सेम है, देख लीजिए मोल से आपका आप बिल्कुल भी आपका जान नहीं छोड़ने वाला है, मोल आप बिल्कुल आराम से कर सकते हैं। एक mg दिया हुआ है, एक mg जब माने मिली में दिया हुआ है, एक बाई एक हजार कर दीजिए, कुछ नहीं है, ये आपका क्या हो जाएगा, ग्राम हो जाएगा। एक बाई एक हजार आपका क्या हो गया, ग्राम हो गया। और बस इसको हम सिंपली निकाल देंगे तो कितना आ जाएगा, zero point zero zero one, यही तो बस आएगा ना, zero point zero zero one gram आपका आ गया। अब इसको हमको मोल निकालना है ना, तो मोल के लिए हम आपको क्या बताए थे, जो आपका ग्राम दिया हुआ है, एक एम जी को जब हम लोग कन्वर्ट किए हैं तो कितना आ गया है, देख लीजिए zero point zero zero one, zero point zero zero one और बटे में किसका, इसका सिल्वर का, और सिल्वर का आपका देख लीजिए यहाँ पे क्वेश्चन में ही आपका दे दिया गया है, क्वेश्चन में देखिए जो दे दिया गया है तो आपको वहां पे दिमाग नहीं लगाना है, बस यहाँ पे सॉल्व कर दिए एक सौ सात पॉइंट एट, एक सौ सात पॉइंट एट, इसको सॉल्व कर दीजिए आराम से, इसका जो है सॉल्व कर दीजिएगा तो इसका आंसर आ जाएगा। क्या आ गया, एक सौ सात पॉइंट एट, इसको बस आप लोग सॉल्व कर दीजिए, कितना आ जाएगा इसका सॉल्व कीजिए, नाइन पॉइंट टू एट गुने दस के पावर माइनस सोलह मोल। सॉल्व करना पड़ेगा, सॉल्व के पीछे से भागिएगा नहीं, सॉल्व आपको करना पड़ेगा, बस नॉर्मल इसको कैलकुलेशन है, समय लगाइएगा, एग्जाम में भी सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि एक एक नंबर जो है, एक एक नंबर कितना अहमियत है इस चीज़ को आप समझ रहे होंगे। अभी आप NTPC का सिचुएशन को देख लीजिए, आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम नंबर लाना ही पड़ेगा, मेरिट बनाना है तो। आपका क्या है 9.28 10 के पावर माइनस सिक्स मोल। इसका आंसर बता दीजिए। 12 ग्राम ऑक्सीजन गैस में मोल की संख्या ज्ञात करें। ऑक्सीजन का परमाणु द्रव्यमान कितना दिया है तो 16 दे दिया है। सिंपल है आपका, मोल का हम आपको बता दिए थे, मोल के लिए आपको हम ऑलरेडी बता चुके हैं क्या आपको करना है। ऑक्सीजन गैस के बारे में आपको है, सिंपल है। देखिए ऑक्सीजन का क्या है आपका 16, जब आपका क्या दिया है, अच्छा परमाणु द्रव्यमान आपका 16 यहाँ पे दे दिया है, ठीक है। और ऑक्सीजन गैस के बारे में बात कर दिया है, ये देखिए कितना बढ़िया मैंने क्वेश्चन को घुमाया है। ऑक्सीजन गैस मतलब आपका O2, O2 एक के लिए तो 16 हो गया, दो के लिए आपका कितना हो जाएगा 32 हो जाएगा ना। 16 आपका दिया है केवल एक के लिए, एक के लिए, और O2 हो गया तो O2 मतलब कितना हो जाएगा आपका 32 हो जाएगा। कितना मतलब 12 तो आपका सिंपल ही दे दिया, बारह बाई बत्तीस, बारह बाई बत्तीस, एकदम इसको सॉल्व कीजिए। 17 नंबर बारह बाई बत्तीस आपका कितना आ जाएगा zero point three seven five mole. सबको समझिए, कॉपी में भी छापिए, दिमाग में भी छापिए और इतना प्रैक्टिस कर लीजिए कि एग्जाम में आपको नहीं घबराना पड़े। ये सब क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा, देख के बस भागने से नहीं होगा कि हाँ आपसे नहीं हो रहा है। सिंपल आप मोल का हम आपको इतना बार मोल करवा देंगे, पचासों सीट में मोल करवा देंगे, इतना कुछ करवा देंगे, आपका पूरा रटा रटाया हो जाएगा दिमाग। बस एग्जाम में जाना है और छाप देना है। संयोजी आबंध को डैश भी कहा जाता है। संयोजी आबंध को क्या कहा जाता है, जल्दी से इसका बता दीजिए क्या कहा जाता है। संयोजी बंध को आपका आणविक बंध, मॉलिक्यूलर बॉन्ड भी कहा जाता है। आणविक, ये क्या है आपका आणविक बंध। 18 नंबर का आपका आंसर क्या आ जाएगा, आणविक बंध जो है आपका संयोजी को आणविक, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मॉलिक्यूलर बॉन्ड, मॉलिक्यूलर बॉन्ड भी हम लोग कहते हैं। इसको आप लोग बस अभी याद कर लीजिए कि संयोजी आबंध को क्या कहते हैं, तो आणविक बंध, मॉलिक्यूलर बॉन्ड। इसका एक एक टॉपिक करके हम आपको समझा देंगे इसका बाद में। वैसे यहाँ से ज्यादा कुछ नहीं आता, बस सिंपल आपसे पूछा जाएगा संयोजी आबंध को क्या कहा जाता है, तो आणविक बंध, मॉलिक्यूलर बॉन्ड भी कहा जाता है। अगले पे आ जाइए और इसका बता दीजिए, सल्फर और क्लोरीन में किस प्रकार का बंध हो सकता है। सल्फर में बताना है और क्लोरीन में आपको बताना है कि किस प्रकार का बंध हो सकता है। तो सल्फर और क्लोरीन के बीच जो आपका ध्रुवीय संयोजक बंध, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड, आपका क्या हो जाएगा answer, option number A, option number A ध्रुवीय संयोजक बंध जो होगा आपका, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, तो इसी का हम लोग कहते हैं polar covalent bond, polar covalent, उसके बाद क्या होता है, बॉन्ड होता है, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड होता है। आप लोग दिमाग में छाप लीजिए। देखिए काफी लोग हमको समझ रहे हैं, काफी लोग को ये पता नहीं चला होगा क्या है, ये क्या है। तो अभी आप बस इसको याद कर लीजिए, आप डायरेक्टली याद कर लीजिए, क्योंकि अभी एक तो पहला बात समय कम है और दूसरा बात इसका हम एक्सप्लेनेशन पूरा करेंगे तो आपको समझ में भी नहीं आएगा। अगर बहुत ज़्यादा ये मैटर होगा तो अलग से हम इसका टॉपिक बना के आपको ये सब एक्सप्लेन कर देंगे। जैसे हम कुछ का टॉपिक हम लेके चलेंगे, जब देखेंगे एग्जाम में, हम आपको पहले ही बता दे रहे हैं, जैसे आपका एग्जाम स्टार्ट होगा और लगेगा कि हाँ कुछ टॉपिक अब आने लगा, तो हम वैसे टॉपिक वाइज टॉपिक करके आपका जो जो आएगा इंपॉर्टेंट हम आपका क्लियर करवा देंगे।
चलिए आज जैसे ये पीरियोडिक टेबल, पीरियोडिक टेबल का हम पहले ही एक तो हम बेसिक जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बनेगा हम आपका बता देंगे। चलिए आ जाइए, इसको बता दीजिए, इलेक्ट्रॉनिक स्टोर का आविष्कार किसने किया, किसका बारे में बताना है आपका, इलेक्ट्रॉनिक स्टोर का आविष्कार किसने किया। ये सब जो आपका जितना क्वेश्चन है ये सब आपका क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको दिमाग में छापते जाना है। आपका आंसर क्या आ जाएगा, Lloyd Graf Koopman. Electronic stove का आपका आविष्कार किसने किया, स्टोव का, तो आपका लॉयड ग्राफ कोपमैन जो है वो आपका इलेक्ट्रॉनिक स्टोव का जो है आविष्कार किए हैं। और उसने कब किए, तो 1909 ईस्वी में किए हैं। कब किए हैं भैया देख लीजिए आप लोग, इसको भी आप लोग छाप सकते हैं, 1909 ईस्वी में जो है किए हैं। अगले क्वेश्चन पे चलिए, एक आविष्कार से भी आपका पूछा जाता है, इसका बता दीजिए 22 ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में कितने मोल है। इससे सिंपल क्वेश्चन क्या आएगा, मोल आपको निकालना है, मोल निकालना है तो मोल के लिए तो हम आपको क्या बोल दिए थे, 22 ग्राम 22 आपका दे दिया। कार्बन डाइऑक्साइड का क्या कीजिए, निकाल दीजिए atomic mass. Carbon dioxide CO2, carbon के लिए यहाँ पे कितना दिया हुआ है, 12 है, प्लस ऑक्सीजन का कितना है, 16 है, सब आपका दे दिया है क्वेश्चन में। सोलह गुने दो, सोलह गुने दो बत्तीस, बारह प्लस बत्तीस कितना आ गया, बारह प्लस बत्तीस, इसको आराम से जोड़िए और देखिए कि आपका कितना आ रहा है। बारह प्लस बत्तीस को कर दीजिए, कितना आ जाएगा, चौवालीस आ गया, चौवालीस आ गया। पर बाईस बाई चौवालीस कर दीजिए, बाईस बाई जैसे आप चौवालीस कर दीजिएगा तो कितना आ गया, एक तो आपका कट गया और दो जीरो पॉइंट फाइव। इससे सिंपल क्वेश्चन क्या आएगा, zero point five, option number B आपका सही उत्तर है। जीरो पॉइंट फाइव ऑप्शन नंबर आपका बी जो है आपका सही उत्तर है, जीरो पॉइंट फाइव। क्लियर है आपका, ये आपका आंसर आ गया। इतना बार रिपीट कर लीजिए कोई भी क्वेश्चन को कि पूरा दिमाग में आपका छप जाए। अमोनियम के बारह पॉइंट जीरो फोर फोर गुने दस के पावर तेईस अणुओं में कितने मोल होते हैं? अमोनियम का 22 नंबर का जल्दी से बता दीजिए कितने मोल होते हैं। कुछ नहीं भैया, सिंपली आपको हम आपको पहले ही बता दिए थे, बारह पॉइंट जीरो फोर फोर गुने दस के पावर तेईस को क्या करना है आपको एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड दे दीजिए, सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री गुने दस के पावर तेईस, दस के पावर तेईस, तेईस तो आपका कट गया और बचा क्या आपका six point zero two, two two ही पकड़ लीजिए, टू थ्री या टू टू, आपका क्या हो गया दो बार में, सिंपली आपका दो बार में, कुछ नहीं दो आ गया आपका आंसर। देख लीजिए इसमें दिमाग कुछ भी नहीं लगाना है, कुछ भी नहीं, सिंपली आप अगर इतना जान लिया और नहीं जाने तब तो इसको क्वेश्चन को छोड़ के बढ़ जाइएगा। और यही सब क्वेश्चन अगर कीजिएगा, यही सब क्वेश्चन से आपका नॉर्मलाइजेशन पे भी थोड़ा ना थोड़ा तो जरूर असर पड़ता है। नॉर्मलाइजेशन से वो अलग है, नॉर्मलाइजेशन के क्या फॉर्मूला क्या नहीं, लेकिन अपनी तरफ से तो पूरा कोशिश करेंगे कि अपनी तरफ से पूरा अपना मेहनत करेंगे। अगले क्वेश्चन पे आइए, इसका बता दीजिए अमोनियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र क्या है। अमोनियम सल्फेट का आपको रासायनिक सूत्र बताना है कि अमोनियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र क्या है। अमोनियम का एन एच फोर तो आ गया, और सल्फेट के लिए सभी को पता है S O four, S O four कैसे आया हम आपको ये भी समझा देते हैं। एन एच फोर प्लस हमेशा होता है, ठीक है, एन एच फोर जो है हमेशा आपका plus, S O four two minus होता है, S O four two minus होता है, और ये टू आपका इधर आ जाता है, ठीक है, ये वाला टू आपका कहाँ आ जाता है, आपका इस साइड में आ जाता है। एन एच फोर जो है आपका, देखिए ज़्यादा नहीं समझिए, जितना जिन लोगों को समझ में आ रहा है सही है, ये वाला आपका जो टू है इधर आ जाता है, और आपका एस ओ फोर तो आपका आ ही जाएगा, सल्फेट का तो एस ओ फोर ही होता है, तो एन एच फोर उसके बाद क्या आ गया, होल टू एस टू और S O four, option number D आपका सही उत्तर है। क्लियर होगा शायद, लगभग तो क्लियर होगा, एकदम दिमाग में इसको छाप लीजिए। एन एच फोर टू आ गया, एस ओ फोर हमेशा एस ओ फोर का देखिएगा आप लोग, S O four two minus होता है हमेशा देखिएगा, S O four two minus, ठीक है, तो ये जो टू माइनस आपका है उस साइड चला जाता है, एन एच फोर का यहाँ पे आ जाता है, बस इसमें यही कहा गया है, दिमाग में छाप लीजिए, ऑप्शन नंबर आपका डी सही उत्तर है। अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, वायु की आर्द्रता डैश से नापी जाती है। वायु का जब आपका क्या है, आर्द्रता डैश से नापा जाता है, हाइग्रोमीटर, नैनोमीटर, ग्लूकोमीटर, बैरोमीटर। 24 का आपका आंसर क्या आ जाएगा, 24 का आपका आंसर क्या आ जाएगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है आपका। जैसे आर्द्रता का बात आ जाए, आर्द्रता का बात आ जाए, आपको क्या करना है, हाइग्रोमीटर, हाइग्रो, हाइग्रो का हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर, ठीक है। आर्द्रता का बात अगर आपका आ गया, अगर आपका दूसरा आप लोग छाप लीजिए दिमाग में, जैसे आपका पानी का बात आ जाए, पानी का बात आ जाए, जल का बात आ जाए, वो क्या आ जाएगा आपका, हाइग्रो की जगह हाइड्रो हो जाएगा, हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर। पानी का आ जाए, कुछ भी इस तरह से आ जाए तो आपका क्या हो जाएगा, पानी जहां आ गया तो हाइड्रो लग जाएगा आपका। नैनोमीटर देखिए इसमें दे दिया गया दस के पावर माइनस नाइन मीटर को आप क्या आता है, एक नैनोमीटर बराबर दस के पावर माइनस नाइन मीटर होता है। और आपका बैरोमीटर से सभी कोई जानते हैं हम लोग, बैरोमीटर से हम लोग क्या नापते हैं, तो बैरोमीटर से हम लोग प्रेशर नापते हैं, दाब नापते हैं। बैरोमीटर से हम लोग प्रेशर नापते हैं, प्रेशर आपका क्या हो गया, प्रेशर हो गया, इधर लिख देते हैं आपका दाब हो गया। बैरोमीटर से आपका प्रेशर, उसके बाद दाब जो है मापा जाता है। एकदम क्लियर, और कुछ भी यहाँ पे समझने लायक नहीं है। हाइग्रो अगर लग गया तो आर्द्रता आ जाएगा, हाइग्रो, और जैसे आपका पानी वानी आ गया तो हाइड्रो हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, क्या दिया है देखिए, सल्फर में एस एट के अणु के रूप में पाए जाने वाला 100 ग्राम सल्फर में अणुओं की संख्या निकाले। जल्दी से बता दीजिए आप लोग की कितना आएगा, जल्दी से इसको सॉल्व करके बताइए। इतना बार इस क्वेश्चन को कर देना है, मूल से आपका बिल्कुल भी क्वेश्चन नहीं फंसना चाहिए, लाइट से भी क्वेश्चन नहीं फंसना चाहिए, ये सब क्वेश्चन से आपका नहीं फंसना चाहिए। बताइए जल्दी से कितना आएगा। हम आपको पहले ही बता दिए थे क्या करना है आपका, 100 ग्राम तो आपका दे दिया है, तो 100 ग्राम तो पहले आप ऊपर में 100 लिख दिए, 100 ग्राम वाला हम आपको बोले थे तो 100 ग्राम वाला आप लिख दिए। नीचे में आपका क्या S eight, S eight, S eight, S eight का कितना है आपका, सल्फर का कितना दे दिया है, 32 यहाँ पे दिया हुआ है ना, देखिए 32 दिया है, तो 32 गुने 8 हो जाएगा, 32 गुने 8 हो जाएगा, 32 गुने 8 आपका कितना हो जाएगा, बत्तीस गुने आपका आठ कितना हो जाएगा देख लीजिए, बत्तीस गुने आठ आपका कितना हो जाएगा, सिंपली बताइए जल्दी से इसको कैलकुलेशन कीजिए। बत्तीस गुने आठ आपका कितना हो गया, आठ दूनी सोलह और आठ त्रिके चौबीस, आठ दूनी सोलह और आठ त्रिके चौबीस आपका पच्चीस, टू फिफ्टी सिक्स आ गया। क्या कर देना है, कुछ नहीं, बस यहाँ पे सौ और बटे में एस एट का जगह में टू फिफ्टी सिक्स, <coughs> सॉरी, इसको बस कर दीजिए सॉल्व, आ जाएगा आपका क्या आ जाएगा, जल्दी से सौ बाई टू फिफ्टी सिक्स सॉल्व कर दीजिए, जीरो पॉइंट आपका थ्री नाइन जीरो सिक्स मोल। शायद क्लियर होगा, जल्दी से क्लियर है ओके लिख दीजिए zero point three nine zero six mole, zero point three nine zero six mole, option number आपका बी जो है सही उत्तर है। देखिए हम सॉल्व करें उससे पहले आपको सॉल्व कर लेना है, यही बस करना है। यहाँ पे 100 ग्राम वाला आपको सबसे पहले दे देना है, एस एट से आपको डिवाइड कर देना है, टू फिफ्टी सिक्स से आपका आंसर आ जाएगा। देखिए आपको हम बता दें, आप तैयारी बहुत मेहनत तरीका से कीजिए, आपको हर एक टाइप का लेवल मिलेगा, ये सब क्वेश्चन से बिल्कुल भी नहीं भागना है, आपको सॉल्व करना है, सिलेक्शन लेना है तो। और जो है हम आपका आज जो है कौन सा करवा दिए हैं, हाँ हम आपका आठवां नंबर सेट करा दिए हैं। आपका डेली शाम में आप लोग टाइम देख लीजिए, डेली आपका शाम में छः बजे होगा, डेली शाम में छः बजे, डेली जो है शाम में छः बजे आपका, डेली शाम में छः बजे के लिए आप लोग तैयार हो जाइएगा। बस जो है संडे को एक थोड़ा सा, संडे को कभी कल वीडियो नहीं आ सकता है, वरना डेली शाम में छः बजे, ठीक है। और एक बात दूसरा बात बता दें, हम आपको पचासों करवाएंगे। आज हम लोग का आठवां सेट हो गया, कल हम लोग का नौवां सेट हो गया, नौवां सेट करेंगे, पचासों हम आपका कराएंगे। अगर आपका एग्जाम आ ही जाता है एकदम टाइमली, एक एक दिन में आपका पांच सेट करवा के आपको खत्म कराएंगे। हमारे ऊपर भरोसा रखिए। पीडीएफ के लिए जो लोग नए हैं हम आपको पहले बता दीजिए, इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप पीडीएफ ले लीजिएगा। और बुक तो है हर एक स्टॉल पे लगभग अवेलेबल है, नहीं अवेलेबल है कोविड के चलते तो आप पीडीएफ ले लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, धन्यवाद। मेहनत कीजिए लगातार और पूरा पढ़ाई कीजिए और सिलेक्शन लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद सभी को।